भंडारा में 27 फरवरी को लापता हुए एक अभियंता का शव 40 दिन बाद सड़ी गली अवस्था में ईटगांव स्थित खेत के बगल के पास पड़ा मिला, जिससे इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस जांच के दौरान मृतक की जेब से मिले आधार कार्ड से मृतक की पहचान लापता युकेश लोखंडे के रूप में हुई है। हालांकि मृतक की मौत का कारण अभी भी एक रहस्य बना हुआ है।
जानकारी के मुताबिक पावनी के पद्मा वार्ड निवासी योगेश लोखंडे 27 फरवरी से लापता थे। वह ठेकेदारी का धंधा करते थे। वह एक माह पहले घर के काम की बात कहकर निकले थे और वापस नहीं लौटे। परिजनों के काफी तलाश करने के बाद भी उनका पता नहीं चला। इसी तरह उनके पिता ने लापता होने की शिकायत पावनी पुलिस में दर्ज करवाई थी, लेकिन शिकायत करने के बाद भी उनका पता नहीं चला। इसी क्रम में ईट गांव थाना पुलिस को खेत के बगल में खेत में एक व्यक्ति का शव पड़ा होने की सूचना मिली। उन्होंने इसकी सूचना पावनी पुलिस को दी। पंचनामा के दौरान मृतक की जेब से आधार कार्ड मिला। पता और उस पर लगे फोटो से जानकारी निकाली गई तो जांच में पता चला कि मृतक योगेश लोखंडे था। पाया गया कि शव अत्यधिक सड़ी गली अवस्था में था और शव ईट गांव रोड पर प्रकाश रेहपड़ी के खेत के पास एक खेत में मिला पड़ा। शव गांव में ही मिलने से गांव व किसानों में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल कॉलेज nagpur भेज दिया है। योगेश इंजीनियर है और वो ठेकेदारी का कारोबार रोजगार के तौर पर कर रहा था और उसने परिवार को बताया कि इस धंधे में उसे कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लिहाजा पुलिस महकमा ये पता लगाने की कोशिश में जुटा है कि योगेश की मौत हादसा है या हत्या। INBCN NEWS के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।